ब्लेसड वन विशेष बच्चों पर कार्य करने वाली एक जानी मानी संस्था है। इसके फाउंडर डायरेक्टर अमितेज प्रियदर्शी का मानना है कि प्रत्येक खास बच्चे को जीवन में संपूर्ण होने और सही तरीके से जीने का अधिकार है और वो तभी संभव होगा कि इस स्थिति को बीमारी नहीं बल्कि जीवन की एक दशा समझकर इन बच्चों को स्नेह और थेरेपी दी जाए। और इसी सोच के साथ ब्लेसड वन जल्द ही दिल्ली में भी एक सेंटर का उद्घाटन करने जा रहे हैं। पटना और पूना में तीन सेंटर इनके पहले से संचालित है। विशेष बच्चों की बहुत सी जरूरतें होती है, जिनमें उनकी थेरेपी, उनकी शिक्षा और अन्य जरूरतों के हिसाब से सभी चीजें नहीं हो पाती है। ब्लेसड वन इन सब सुविधाओं और माध्यमों को एक जगह एक सेंटर में उपलब्ध कराकर ऐसे माता-पिता के लिए उम्मीद की किरण होगा। श्रीमती नवीनता जी द्वारा Nirvana को कई सालों से चलाया जा रहा है। उसमें बच्चों को उनकी प्रतिभा के अनुसार मंच देकर प्रोत्साहित करने और उनके टैलेंट को निखारने का काम जिस खूबियों के साथ किया जा रहा है वो अनेकों के लिए प्रेरणा है। नवीनता जी का मानना है कि दया और बेचारगी की दृष्टि नहीं, अपितु इनको प्रेम और स्नेहपूर्ण साथ से ही प्रोत्साहित और ठीक करने में मदद की जा सकती है। Nirvana के बच्चे देश के विशिष्ट मंचों पर अपने हुनर की उपस्थिति दर्ज करा चुके हैं और अपने सफर को और आगे ले जाने की उड़ान पर है। रोहिणी नई दिल्ली से मारीदास की रिपोर्ट देखते रहिए आपका अपना चैनल Aanchalik Khabre, अपनों की खबर आप तक।
नमस्कार, मैं नवीनता, Nirvana वर्ल्ड की फाउंडर प्रेसिडेंट। Nirvana वर्ल्ड एक ऐसी संस्था है जहां पर हम डिफरेंटली एबल्ड बच्चों की, बड़ों की और सभी की प्रतिभाओं को आगे लेके जाते हैं, सोसाइटी में लेकर आते हैं उन्हें सोसाइटी का पार्ट बनाने के लिए। पिछले कुछ वर्षों से लगातार हर महीने इन बच्चों के लिए स्टेज शोज़ करते करते आज हम इस मुकाम पर पहुँचे हैं कि हमें पुणे में द ब्लेस्ड वंस, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो कि ऑलरेडी अपने चार सेंटर्स खोल चुकी है और उनके एनुअल डे सेलिब्रेशन के लिए हमें इन बच्चों के साथ आमंत्रित किया गया है। बहुत खुशी हो रही है मुझे ये बताते हुए कि आज उसी स्टेज पर जहां पर Saregama के आइडल कार्तिक शर्मा रहेंगे, उसी सेम स्टेज को हमारे बच्चे Nirvana के स्टार्स प्रत्यक्ष, यामिनी और समीक्षा तीनों स्टेज शेयर करेंगे। बहुत खुशी, बहुत खुशी होती है ये बताते हुए कि ये बच्चे उन लोगों के लिए इंस्पिरेशन हैं जो हताश हो जाते हैं ये सोचकर कि हमारे बच्चों का फ्यूचर क्या होगा, क्या ये आगे कुछ कर पाएंगे या नहीं। हमारे Nirvana स्टार्स ब्लेस्ड वंस में जाकर उन बच्चों के लिए मोटिवेशन बनेंगे। हमारे Nirvana स्टार्स उन बच्चों के लिए एक ऐसा संदेश भेजेंगे जिसमें लोगों को समझ में आएगा कि इन बच्चों को केवल प्रेम, विश्वास की ज़रूरत है, ना कि सहानुभूति की। मैं चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ब्लेस्ड वंस और Nirvana वर्ड को सोशल मीडिया में फॉलो कर कर जाने कि हम लोग कितने एफर्ट्स कर रहे हैं इन बच्चों को सोसाइटी का एक अभिन्न पार्ट बनाने के लिए। मैं चाहती हूँ कि आप लोग इन सब बच्चों की तरह सभी को ये अवेयरनेस, एक संदेश पहुंचाएं कि इन बच्चों के लिए हमारा प्यार सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और कुछ भी नहीं। धन्यवाद।